सो हेलो एवरीवन, तो इस चैनल पे एयरफोर्स के रिगार्डिंग अब काफ़ी दिनों बाद आपको कोई वीडियो मिल रहा है। उसका रीज़न ये है कि आपको ये पता है कि एनडीए और सीडीएस का एग्ज़ाम लगा हुआ फोर्थ सितंबर का, तो उसी में मैं बिज़ी हो गया था। खैर, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट का बीच में डिमांड आया कि सर एयरफोर्स का नेक्स्ट वैकेंसी कब आएगा, एग्ज़ाम कब होगा, हमारी डेट ऑफ बर्थ इतनी है तो बता दीजिए कि हम अप्लाई कर पाएंगे फिर नहीं कर पाएंगे, ताकि उसी हिसाब से हम आगे प्रिपरेशन करें या फिर ना करें, ठीक है। और उससे भी इम्पॉर्टेंट कि सर, क्योंकि काफ़ी लोग, काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो बिल्कुल श्योर हैं कि हाँ उन्हें मौका मिलेगा अगले वाले इंटेक में, तो सर क्लासेस स्टार्ट करवा दीजिए जल्दी से, because इस बार आपको पता है बम्पर सिलेक्शन हुए हैं, 400 प्लस सिलेक्शन है सिर्फ वाई ग्रुप में ही स्टूडेंट के, ठीक है। तो और जिसको प्रूफ चाहिए होगा तो बता देना, प्रूफ भी मैं अपलोड, वैसे तो मैंने आपको दिखाए थे, वैसे प्रूफ भी एग्जैक्टली डेटा जो है मैं अपलोड कर दूंगा। खैर वो मुद्दा नहीं है, मेन मुद्दे की बात ये है कि आपके लिए अब आने वाले कुछ महीनों में क्या सही है क्या गलत है, यहाँ पे मैं आपको गाइड करने आया हूँ, ठीक है। गाइड इन द सेंस वो तो मैं आपको बताऊँगा वैकेंसी कब आएगी, ठीक है, और एज criteria क्या रहेगा और क्लासेस कब से स्टार्ट होंगी। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे घुमा फिरा के मैं आपको चाहता हूँ कि ऐसा कुछ बताना चाहता हूँ आपको कि सिर्फ आप एयरफोर्स तक ही सीमित ना रहो, आप कुछ बड़ा सोचो। अब वो आप समझ जाओगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। लेकिन सबसे पहले जो जिस लिए आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है वो आपको चीज़ें क्लियर कर देता हूँ। इंडियन एयरफोर्स की नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में अगर बात करूँ तो आपने भी काफ़ी सारे टीचर्स सुन रखा होगा और वही यहाँ पे मैं भी बोलने वाला हूँ, एंड that is कि अराउंड आप ये मान के चलो कि दिसंबर के अराउंड आपकी वैकेंसीज आने वाली हैं, ठीक है। दिसंबर के अराउंड वैकेंसीज आएंगी और इसका एग्जामिनेशन, उसका रीज़न भी साफ है। अगर आप ये देखो जो अभी आप करंट अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ये जो पहला अग्निपथ के तहत जिसका भी एग्जाम दे के आया हो उसका नोटिफिकेशन है, और इसमें साफ साफ अगर आप यहाँ पे नोटिस करो तो लिखा हुआ है अग्निवीर वायु इंटेक 1 2022, इसका मतलब है 2 2022 भी आएगा। और अगर उसको आना है तो वो जनवरी में तो आएगा नहीं, नहीं तो फिर 1 2023 हो जाएगा। तो इसी वजह से आपके बहुत ज़्यादा चांसेस है कि नवंबर लास्ट या फिर दिसंबर स्टार्टिंग में आपके अगले इंटेक के लिए फॉर्म्स आ जाएंगे, ठीक। एग्जामिनेशन की अगर मैं बात करूं तो एग्जामिनेशन आप ये मान सकते हो कि देखो सबसे पहले तो एक वो आपका रोजगार पत्र आता है ना, तो उसमें पहले थोड़ा सा पब्लिश कर दिया जाता है, शॉर्ट नोटिफिकेशन एक रिलीज़ कर दिया जाता है कि हाँ वैकेंसीज आने वाली। फिर एक डिटेल नोटिफिकेशन आता है जैसे ये आप देख पा रहे होगे। फिर उसके आप ये तकरीबन मान सकते हो कि जो एग्ज़ाम होगा जनवरी लास्ट या फिर फरवरी में अराउंड जाके आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है। बाकी ये कोई हंड्रेड परसेंट मैं आपको बता दूँ वो नहीं है, लेकिन हाँ यही आप मान के चल सकते हो कि अनुमानित है ये सारी चीज़ें, ठीक। और अगर मैं बात करूँ डेट ऑफ बर्थ का criteria क्या रहेगा D.O.B का, तो ये आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हो ना, ये इस बार का है। अगली बार का क्या रहेगा, अगली बार का मैं आपको बताता हूँ। ये तो सॉरी ये तो आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का वो है, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ का ये लिखा हुआ है नीचे 29 दिसंबर 1999 से लेकर 29 जून 2005, ये इस बार का था। लेकिन जो अगली बार आएगा उसका मैं आपको बता देता हूँ क्या रहेगा। उसका रहेगा 29 जून 2002 से लेके 29 दिसंबर 2005, फिर से रिपीट कर देता हूँ और मैं क्यों ऐसा बोल रहा हूँ वो भी आपको बताता हूँ अभी। 29 जून 2002 से लेके 29 दिसंबर 2005 तक के बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है, आप एलिजिबल होंगे। कारण क्या है? ये इस बार का है और इस बार दो साल का एज रिलैक्सेशन आपको मिला, छूट मिली, 21 से 23 कर दिया गया था। तो इसी वजह से इसमें अगर मैं दो साल को स्किप कर दूं और उसी के अराउंड फिर मैं कैलकुलेट करूं, दो साल पहले तो स्किप करूंगा, उसके बाद छः और जोड़ूंगा, क्योंकि ये छः महीने बाद एक तरह से अगला इंटेक आता है। तो उसी बेसिस पे आप ये मान सकते हो कि उनतीस जून, हो सकता है कि थोड़ा मई भी हो जाए, हो सकता है अप्रैल भी हो जाए, लेकिन ये वाले जो मैंने आपको डेट ऑफ बर्थ का जो स्लॉट आपको बताया है, इसमें जो स्टूडेंट हैं वो हंड्रेड परसेंट ये मान सकते हैं कि हाँ उनको चांस मिलेगा और वो उसी हिसाब से अपना माइंडसेट बना सकते हैं। अब मैंने क्यों बोला माइंडसेट बना सकते हैं, मैंने क्यों नहीं बोला प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं? प्रिपरेशन तो आपको स्टार्ट करनी है, लेकिन अब जो यहाँ पे आपको बताने जा रहा हूँ उसको ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। आपने भी इस चीज़ को ऑब्जर्व किया होगा कि हमारे पास मात्र एक महीना बाकी था। उस एक महीने में ही आपने देखा कि कितने टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के सिलेक्शन ला के दिए। अब मैं ये नहीं क्लेम कर रहा हूँ कि भाई जिसका ज़ीरो था वो भी सिलेक्ट हो गया, हो सकता है कुछ हुए हों, ऐसी बात नहीं है, लेकिन जो आपको पीटीएस मिला, जो भी आपको यहाँ पे वीडियोस मिले, लेक्चर्स मिले, वो आपको पता है कि कितने हेल्पफुल रहे। लेकिन लेकिन बात यह है कि आप में से काफ़ी सारे अब ऐसे स्टूडेंट हैं जब से अग्निपथ आया है कि वो सिर्फ उसी पे रिलाई नहीं करना चाहते हैं। आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया, कंपटीशन बहुत टफ था इस बार भी, ऐसा कुछ नहीं कि भाई अग्निपथ आ गया तो वही मैंने आपको शुरू में बोला था, बोलेंगे सब, जैसे होता है ना कि पैसे के बारे में बोलते सब हैं कि पैसा गलत चीज़ है, लेकिन पैसा दिखते ही तुरंत सबका जो है दिमाग डामाडोल हो जाता है। वैसे ही यहाँ पे है कि अग्निपथ में बोला तो सबने कि हाँ हम नहीं भरेंगे, बॉयकॉट करेंगे, लेकिन कितने टोटल नंबर ऑफ फॉर्म भरे गए और कितना हाई कंपटीशन था ये आपको भी पता है, ठीक है। तो कंपटीशन तो टफ है बिकॉज उसका रीज़न है जॉबलेसनेस, ठीक है। इंडिया में जॉबलेसनेस है, अगर आप नहीं भरोगे तो कोई ना कोई और भरेगा और वो उस अपॉर्चुनिटी को लेके जाएगा, ठीक है। तो मेन बात यहाँ पे आती है कि आप उस पर कम्प्लीटली आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट रिलाई नहीं करना चाहते हो, या फिर आप में से कैसे काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो अभी मैंने डेट ऑफ बर्थ criteria बताया, फिर उन्हें पहले से मालूम होगा कि वो अगले वाले इंटेक के लिए एलिजिबल नहीं है, तो उनके लिए क्या ऑप्शन है। अब यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा कि आपके लिए बेटर स्ट्रैटेजी क्या रहेगी, क्या आपके लिए अभी से और क्लासेस आपकी कब से स्टार्ट होंगी वो मैं आप यहाँ पे आपको बता देता हूँ, ध्यान से सुनिए। सबसे पहली बात तो ये कि क्लासेस आपकी स्टार्ट होंगी नोटिफिकेशन के आने पे, क्योंकि हमें पता है कि अराउंड दो महीने का टाइम तो एटलीस्ट मिलेगा, और अगर ऐसा लगता है, फील होता है कि हाँ नहीं नोटिफिकेशन से पहले हमें स्टार्ट करना चाहिए बिकॉज थोड़ा टाइम कम मिलेगा नोटिफिकेशन आने पे, तो वो भी हम करेंगे। अब इसका रीज़न क्या है, चाहें तो हम अभी ही आपके लिए एक बैच लेके आ सकते हैं बाकी लोगों की तरह कि आप ये बैच ले लो, ठीक है, लेकिन वो मैं करूँ करूँगा नहीं। क्यों? क्योंकि जब मुझे पता है, मेरी मेरे दिल को पता है कि जीके एक महीने से ज़्यादा का है नहीं। जब अनुज सर को पता है कि इंग्लिश दो महीने से ज़्यादा का है नहीं, एयरफोर्स एग्जाम पर्सपेक्टिव की बात कर रहा हूँ। रीजनिंग में मेनली आता है नॉन वर्बल, वर्बल में उतना ज़्यादा दम है नहीं, मैथ्स में भी आते हैं सिलेक्टेड टॉपिक से। तो जब ये पता है कि दो महीने से ज़्यादा की प्रिपरेशन नहीं है तो फिर स्टूडेंट्स को हम उल-, उलझा के क्यों रखें छः महीने में? और फिर किसी चीज़ की श्योरिटी है क्या कि वो आ ही जाएगा दिसंबर में? क्योंकि देखो बोल सकते हैं हाँ नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है, लेकिन आपने जो पिछले एक साल से देखा तो किसी पर रिलाई नहीं कर सकते हैं। अब ये तो आपने ज़रूर सीख लिया होगा, ठीक है, क्योंकि कम्प्लीटली आप भरोसा नहीं कर सकते। तो हाँ, अब ये है कि अब चीज़ें स्मूथ स्मूदन अप होंगी कि अभी अग्निपथ की वजह से इतना ब्रेक हुआ था, तो हम मान सकते हैं कि अगला इंटेक वो आ जाएगा और बिल्कुल आना भी चाहिए, ठीक है। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि जो अपकमिंग वैकेंसीज़ हैं, अपकमिंग जो एग्ज़ाम्स हैं, उसके लिए भी आप प्रिपेयर्ड रहो। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूँ एसएससी जीडी की, अभी देखो इसका रीज तो आपको आंसर मिल गया होगा कि बैच कब से स्टार्ट होगा और क्यों तब से स्टार्ट होगा, उसका मैं आपको कारण बता रहा हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद जो भी आपको सही लगता है स्टेप आप वो करिएगा। एसएससी जीडी हो गया, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल हो गया, ठीक है, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल हो गया, काफ़ी सारे स्टूडेंट यूपी पुलिस वाले भी होंगे मुझे पता है, लेकिन ये मैं आपको बता रहा हूँ जैसे ऑल इंडिया वैकेंसीज होती हैं। एसएससी जीडी हो गया, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल हो गया, फिर आगे एसएससी एमटीएस आएगा। तो मैं आपको ये चाहता हूँ कि इन सारे एग्जाम्स के लिए आप प्रिपेयर्ड रहो, बिकॉज ये मैं लिख के दे सकता हूँ कि अगर आपने इन एग्जाम्स की प्रिपरेशन अच्छे से कर ली, जिनकी एक तरह से कॉमन प्रिपरेशन है, एयरफोर्स कुछ नहीं है, एयरफोर्स वाई ग्रुप कुछ नहीं है, मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। मैथ्स में अगर मैथ्स में ये है, अगर एसएससी एमटीएस जीडी के पर्सपेक्टिव से पढ़ोगे तो एयरफोर्स में ये है, जीके अगर ये पढ़ोगे तो एयरफोर्स के लिए ये है, ठीक है। तो अगर मैं अब चाहता हूँ कि आप ये जो बड़ा वाला गोला मैं बना रहा हूँ इस पे आओ, एसएससी एमटीएस जीडी इन सब के बिकॉज एलिजिबल तो आप हो गए ही, ठीक है। और आप भी चाहते हो कि मल्टीपल जब, जब आप क्रैक करते हो एग्जाम्स तो सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस देता है और आपके पास एक ऑप्शन होता है कि हाँ मैं जाऊँ। जैसे कि काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं कि अग्निपथ में आधे अधूरा मन से एग्जाम देते हैं कि जाएँ ना जाएँ, जाएँ ना जाएँ। तो जब आपके पास ऑप्शन होगा हाथ में तो ये जाएँ ना जाएँ वाली सिचुएशन नहीं आएगी, क्योंकि अगर ऑप्शन नहीं होगा तो जाना ही पड़ेगा, ठीक है, जाना ही पड़ेगा। लेकिन अगर ऑप्शन है तो आपको फिर उस हिसाब से पिकअप कर सकते हो कि हाँ भाई मुझे डिफेंस का लाइन चुनना है तो मैं एयरफोर्स में जाऊँगा, अग्निपथ में जाऊँगा, और अगर नहीं चुनना है तो हाँ मुझे एक स्टेबल जॉब चाहिए फिर, बिकॉज मुझे फर्दर एग्जाम्स की प्रिपरेशन करनी है तो मैं एमटीएस की जॉब पिकअप करूँगा या फिर जीडी की पिकअप करूँगा। तो वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आपकी फैमिली सिचुएशन, फैमिली कंडीशन कैसी है। तो मैं आपको ये चाहता हूँ कि आप बड़े वाले गोले में आओ और सारी चीज़ों को अगर अभी, अभी क्या हो रहा है, अगस्त का लास्ट है, सितंबर है, अक्टूबर है, नवंबर है, ठीक है, दिसंबर मान लेते हैं, जनवरी मान लेते हैं, पाँच महीने तो है ही है। जनवरी से पहले तो मुझे नहीं लगता आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है, पर्सनली अगर मैं कहूँ तो जनवरी तक अगर हम देखें तो पाँच महीने पूरे के पूरे हैं। एयरफोर्स वाई ग्रुप की प्रिपरेशन पाँच महीने नहीं होती है, पाँच महीने की प्रिपरेशन नहीं है एयरफोर्स वाई ग्रुप की, ठीक है। तो मैं आपको ये चाहता हूँ कि आप इन सारे एग्ज़ाम्स का प्रिपेयर करो और एयरफोर्स का जब स्टार्ट होगा क्लासेस तो वो जस्ट आपके लिए एक रिवीजन बैच होगा, आपके लिए जस्ट वो रिवीजन होगा, क्योंकि आप सब कुछ पढ़ चुके हैं उन तीन से लेके चार महीनों में। बस अब आपका रिवीजन होना है, पीटीएस आपको लगाना है जिसने इतना धमाल मचाया जुलाई वाला पिछला वाला एग्जाम और इस बार वाला जो एग्जाम था दोनों में, और बस आपको पीटीएस टेस्ट सीरीज़ लगाना रहेगा। आपको रिवीजन, आपका जो भी लेक्चर्स आएंगे वो आपके लिए एक रिवीजन के तौर पे एक्ट करेंगे और आपका सिलेक्शन इंश्योर हो सकेगा आराम से, आराम से मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसी के लिए यहाँ पे आप ये कर सकते हैं, अगर आपको बैच में एनरोल करना है, अगर आपको क्लासेस में एनरोल करना है तो अभी एसएससी जीडी के पर्सपेक्टिव से एक बैच स्टार्ट हुआ है PARMAR ACADEMY APP पे, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको फोर्स नहीं कर रहा हूँ किसी चीज़ के लिए, ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पे मैंने आपको सारी चीज़ें बताई कि मैं क्यों चाहूँ तो मैं एयरफोर्स का भी से स्टार्ट कर सकता हूँ। आपको भी पता है कि इतने सारे स्टूडेंट के सिलेक्शन हुए हैं और दबा के एनरोलमेंट भी होंगे, तो वो मेरे लिए भी एक पर्सनल लॉस है अगर मैं देखूँ तो, पर्सनल लॉस है। लेकिन जब मुझे पता है कि उस दो महीने से ज़्यादा का नहीं, तीन महीने से ज़्यादा का है नहीं है वाई ग्रुप के पर्सपेक्टिव से, और उनके लिए बेटर, स्टूडेंट्स के लिए बेटर ऑप्शन ये हो सकता है कि अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट करें उन एग्जाम्स के लिए, जी डी, एम टी एस इनका प्रिपेयर हो जाएगा, वाई ग्रुप हवा हवा में मोमेंटम में निकल जाएगा। मोमेंटम इन द सेंस कि आपकी स्पीड बनी हुई है, स्पीड बनी है तो उसको भी झापड़ मारते हुए निकल गया वाई ग्रुप को भी, ठीक है। फिर आपके एम टी एस के भी झापड़ लगा दिया, जी डी का भी झापड़ लगा दिया, ठीक है। तो अगर आपका मोमेंटम बना हुआ है तो ये सारे exams on the row crack होंगे। लेकिन सिर्फ वाई ग्रुप तक फोकस रखोगे तो वाई ग्रुप क्रैक हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। लेकिन अगर आप इन पे थोड़ा डोमेन अपना बढ़ाओगे, थोड़ा सा पुश करोगे खुद को, थोड़ा एक कदम आगे रहो, आगे बढ़ाओगे, तो ये सारे एग्जाम्स आपके इन अ रो क्रैक होंगे। तो इसी वजह से एसएससी सिर्फ जीडी का भी करके एक बैच स्टार्ट किया, Azad batch, PARMAR ACADEMY application पे। अब वो सिर्फ एसएससी जीडी आपको दिखा देता हूँ। भले ये एसएससी जीडी पर्सपेक्टिव से स्टार्ट हुआ है, लेकिन इसमें ये इंश्योर किया जाएगा, इंश्योर क्या किया जाएगा वो तो है ही इंश्योर्ड कि आपका एमटीएस भी क्रैक हो, यूपी पुलिस में का अगर जो लोग देने वाले हैं वो भी, यूपी ट्रिपल एस सी पेट, उसके लिए तो खैर उतना टाइम नहीं है पंद्रह अक्टूबर, लेकिन जो भी आपके अपकमिंग एग्जाम्स हैं इस लेवल के, जीडी लेवल के, जैसे कि एमटीएस हो गया, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल हो गया, ये सारे एग्जाम्स उनको पूरा कवर कर दिया जाए। और इसीलिए एसएससी जीडी में आपने देखा होगा कहीं पे भी अगर आप बैच में देखो इंग्लिश सब्जेक्ट नहीं होता है वहाँ पे, वहाँ पे इंग्लिश सब्जेक्ट नहीं होता है। लेकिन इसी वजह से इस बैच में मैंने इंग्लिश डलवाया है ताकि पूरा कवरेज हो सके इंग्लिश का, मैथ का, जीके का, हिंदी का, रीजनिंग का, सब कुछ, ताकि तुम किसी भी एग्जाम में बैठो इसके बियॉन्ड क्या ही आएगा। जीके में ही आपका साइंस, कंप्यूटर सब कुछ वो रहेगा। अब मैं इस बैच के रिगार्डिंग आपको बता देता हूँ, फिर अपने अकॉर्डिंग आप डिसीजन लेना और सारी चीज़ें खुद से डिसाइड करना, खुद बैठ के ध्यान से, ठीक है। बाकी जैसे मैंने बताया एयरफोर्स वाई ग्रुप का आएगा, सारी चीज़ें होंगी, लेकिन मैं चाहता हूँ कि वो जस्ट आपके लिए एक रिवीजन बैच हो। बस पीटीएस लगाओ, वहाँ पीडीएफ थोड़ा पढ़ा आपने और बस चीज़ों को रिवाइज़ किया और आपका सिलेक्शन चुटकियों में हो गया। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आपका एस एस सी जी डी भी क्रैक हो, एम टी एस भी क्रैक हो, रेलवे पुलिस कांस्टेबल भी क्रैक हो। ये सारे एग्जाम्स जो कि आने वाले हैं, मतलब कि आप ये मान लो कि मार्च अप्रैल में जो भी मैं एग्जाम्स के नाम ले रहा हूँ, मार्च अप्रैल में सब हो जाएंगे। एयरफोर्स भी हो जाएगा, आपका जी डी भी हो जाएगा, आपका दिल्ली पुलिस कांस्टेबल, ये सारे एग्जाम्स लगे हुए हैं अगले आने वाले सात से आठ महीनों में। तो अगर आप ने ये सारे ढंग से प्रिपेयर कर लिए सारे सब्जेक्ट्स जिनकी मैं बात करूँ, इंग्लिश, मैथ्स, जीके और रीजनिंग, हिंदी तो खैर जैसे जीडी में आता है, यूपी पुलिस में आता है, तो हिंदी भी है, ठीक है इसमें। तो अगर आपने इनको ढंग से प्रिपेयर कर लिया तो आप ये मान के चलो बैक टू बैक मल्टीपल आप एग्जाम्स को वहाँ पे क्रैक करने वाले हैं, ठीक। तो यहाँ पे इंग्लिश आपकी लेंगे पुष्पेंद्र सर और Parmar SSC चैनल पे, ये तो आपका PARMAR DEFENCE चैनल है, Parmar SSC चैनल, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन डाल दूंगा। सारे टीचर्स की डेमो क्लास, ये मैं हूँ, ठीक है <laughs> ठीक है, तो ये मैं हूँ। तो सारे क्लासेस की यहाँ, सारे टीचर्स के यहाँ पे डेमो क्लासेस पड़ी हुई हैं। अगर आपको लगता है कि भाई टीचर कैसा पढ़ाते हैं वो देखने के लिए, तो यहाँ पे आप सारे टीचर्स के, दीपक सर से तो आपने पढ़ा ही होगा एयरफोर्स के टाइम पे, वाई ग्रुप के टाइम पे, बाकी टीचर्स की भी डेमो क्लासेस यहाँ पे पड़ी हुई हैं। और मंडे से आपकी एप्लीकेशन पे क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं। भले यहाँ पे एस एस सी जी डी लिखा है, लेकिन आप ये मान लो कि जो जिस माइंडसेट से हम लोग यहाँ पे आपको कवर करवाने वाले हैं, चाहे मैं जो जीके करवाऊंगा, पुष्पेंद्र सर आपका इंग्लिश करवाएंगे, आप लेक्चर देखिएगा, पुष्पेंद्र सर से इंग्लिश पढ़ने के बाद वाई ग्रुप फोड़ के आओगे, मैं बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि जो लोग ऑफलाइन या फिर जो लोग कानपुर के होंगे उन्हें पता होगा, ठीक है। तो इंग्लिश हो गया, maths same goes with maths also, GK, Hindi, reasoning, सारी चीज़ें, मतलब ऐसा कवर करवाया जाएगा आपका ताकि मल्टीपल जो एग्जाम्स हैं वो इन रो क्रैक हो। मंडे से आपकी इसमें क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं। इसका मैं आपको बता देता हूँ, इसमें अगर एनरोल करना है तो कैसे करना है, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया होगा PARMAR ACADEMY का, बाकी आप गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो PARMAR ACADEMY APP। तो जब आप डाउनलोड करोगे तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आएगा ऐसे कोर्सेज करके, ठीक है। पहले अपना आईडी वगैरह बनाना होगा, कोर्स पे, कोर्सेज पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आएगा एक एस एस सी जी डी 2022 और स्पेशल जीके बैच। आप में से काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो सिर्फ और सिर्फ जीके पढ़ना चाहते हैं, बिकॉज जीके यहाँ पे कौन कवर करवाएगा, मैं यहाँ पे करवाने वाला हूँ जीके का मेजोरिटी, जैसे पॉलिटी हो गया, ज्योग्राफी, यहाँ पे एक टीचर नहीं, सिर्फ मैं ही नहीं रहूँगा। कंप्यूटर के लिए जैसे कंप्यूटर का जो छोटा सा सेक्शन होता है उसके लिए मैं अलग से आपका टीचर बुलाऊंगा, अमन सर वो आपको कवर करवाएंगे। जो छोटी छोटी जो अलग अलग चीज़ें हैं ताकि आपको पूरा जीके का कवरेज मिल सके बेस्ट फैकल्टी से, बेस्ट टीचर्स से, ठीक है। यहाँ पे आपको सारा असाइनमेंट, सारी चीज़ें मिलने वाली हैं, तो इस वजह से बस आपको प्रिपेयर्ड रहना है फ्रॉम मंडे ऑनवर्ड्स। तो अगर आप ऐसा, अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं सिर्फ मुझे आपसे जीके पढ़ना है, तो यहाँ पे आप अलग से जीके में एनरोल कर सकते हैं। बाकी एस एस सी जी डी।
अलग से यहाँ पे एनरोल। अब इसका प्राइस कितना है वो भी आपको बता देता हूँ। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आई थिंक ट्वेल्व हंड्रेड के अराउंड प्राइस दिखाएगा। इसमें आपको कोड यूज़ करना है Azad A Z A D twenty two, Azad twenty two, ठीक है। और इसमें कोई कूपन कोड नहीं लगेगा, इसी में लगेगा A Z A D twenty two. तो इसमें करके आप एनरोल कर सकते हैं। बाकी एक लेक्चर इसमें पड़ा होगा जो कि आज मैंने लिया था इंट्रोडक्टरी क्लास की, कैसे कैसे क्या शेड्यूल रहेगा, क्या टाइमिंग रहेगी क्लासेस की। और क्लासेस आपकी मंडे से स्टार्ट होंगी और डेमो क्लासेस आपकी Parmar SSC चैनल पे पड़ी हुई हैं, तो उसको वहाँ पे जाके आप देख सकते हो। बस मैं आपका यही चाहता हूँ कि घुमा फिरा के आपका मल्टीपल एग्जाम क्रैक हो भाई। किसी कारणवश मान लो आपने सिर्फ वाई ग्रुप के प्रिपेयर कर रहे हो, जैसे मैंने बताया कि इतना नहीं है, ज़बरदस्ती खींचा जाता है। जीके में लिख के दे सकता हूँ, मुझे नहीं पता कौन कैसे पढ़ाता है, लेकिन एक महीने से ज़्यादा का जीके है ही नहीं एयरफोर्स का, ठीक है। तो जब मैं एक महीने तुम्हें कवर करवाऊंगा वहाँ पे, वैसे तो एटलीस्ट दो महीने पहले तो हम तुम्हारी एयरफोर्स की प्रिपरेशन करवाएंगे, बिकॉज कोई रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, ताकि जो सीरियस स्टूडेंट है वो एग्ज़ाम क्रैक करे, तो वो कोई रिस्क नहीं लेंगे। लेकिन एक महीने से बड़ा जीके नहीं है आपका, ये आपने खुद ही देख लिया होगा, एक महीने हम लोगों ने कवर किया और मोस्टली क्वेश्चंस आपके वहीं से आए। और इस बार थोड़ा ना थोड़ा एयरफोर्स ने अपना लेवल भी बढ़ाया जीके का भी, ये आपने भी देखा होगा। तो इस वजह से आप सिर्फ उसी पे, सिर्फ एयरफोर्स वाई ग्रुप पे ही रिलाई नहीं कर सकते हो, आपको थोड़ा हाई प्रिपरेशन करके चलनी पड़ेगी, तब आपका वाई ग्रुप यहाँ पे निकलने वाला, बिकॉज कॉम्पिटिशन और बढ़ चुका है और बढ़ता ही रहेगा। मैंने आपको बताया इसका रीज़न क्या है, जॉबलेसनेस, ठीक है। तो इसी वजह से यहाँ पे जो भी आपका मैथ्स कवर करवाया जाएगा, रीजनिंग, इंग्लिश, जीके, जो भी कवर करवाया जाएगा वो सब टारगेटेड रहेगा, ताकि होलिस्टिक कवरेज मिल जाए। इन फ्यूचर आपको पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े इन सभी इस लेवल के एग्जाम्स के लिए। कांस्टेबल हो गया, हेड कांस्टेबल हो गया, कोई भी आप एग्जाम देते हो, एमटीएस का एग्जाम देते हो, बिकॉज वही सारी चीज़ें। अगर एसएससी एग्जाम ले रहा है, जीडी का एसएससी एग्जाम लेगा, एमटीएस का एसएससी एग्जाम लेगा, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का, तो सेम ही कंडक्टिंग अथॉरिटी अराउंड आप मान सकते हो कि सेम ही सिलेबस और सेम ही लेवल अराउंड सबका रहेगा, तो सारे एग्जाम्स क्रैक होंगे। अगर एक बार पढ़ो लेकिन शिद्दत के साथ ढंग से पढ़ो, कायदे से पढ़ो, ताकि दोबारा आपको पढ़ने की उसमें ज़्यादा ज़रूरत ना पड़े। बाकी उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आप समझ गए होंगे, और कोई डाउट है आपका तो कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं। और जो फेज़ टू वाले स्टूडेंट हैं उनको सभी को बेस्ट ऑफ लक। आपके कल से फेज़ टू स्टार्ट है, मैं उतना ज़्यादा आपको गाइड नहीं कर पाया उसके लिए सॉरी, बिकॉज जैसे मैंने बताया एनडी और सीडीएस का भी एग्जाम लगा वो फोर्थ सितंबर को, तो अब आपका एग्जाम क्रैक करवा दिया था, मेरी ड्यूटी बनती है कि उनका भी मैं आप, उनका भी एग्ज़ाम क्रैक करवाऊँ, ठीक है। तो मिलते हैं अगले क्लास में। बाकी आपका कोई डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर देना। और ऐसा नहीं है कि मैंने वीडियोस आपके आपको गाइड करना बंद कर दिया है, जैसे मैंने बताया एनडीए सीडीएस की वजह से की वजह से मैंने थोड़ा सा वीडियोस कम हो गई थी। बाकी कोस्ट गार्ड का भी, भी आ, आ, आने वाला है कुछ ही दिनों में नोटिफिकेशन, तो उसके रिगार्डिंग में मैं वीडियो लेके आऊँगा कि कोस्ट गार्ड का कब, कब नोटिफिकेशन आएगा और कैसे कैसे उसके लिए आपको प्रिपेयर करना चाहिए। तो वो आप मत सोचो, मुझे आप के लिए जो बेस्ट है वो बस मुझे करने दीजिए, ठीक है। यानी कि अब आपका एग्ज़ाम हो गया था, एनडीए सीडीएस वालों का मेरा ड्यूटी बनता था, उनका भी क्रैक करवाना, तो मैं चाहता हूँ कि उनका भी एग्ज़ाम क्रैक हो जाए और उसके बाद फिर से मैं जो है आपके लेक्चर्स लेने वाला हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, और कोई डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आई है तो शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।